राजस्थान में एक दिल दहला देने वाली घटड़ा होई है जिसमें एक ही परिवार के तीन सदस्यों ने सुसाइड कर लिया मृतकों में पती पत्नी और एक बेटी है वहीं दो साल की एक बेटी को गंभीर हालत में अस्पताल में भर्दी कराया गया है बताया जा रहा है कि बेटे की बिमारी और आर्थिक तंगी की वज़े से घठना को अंजाम दिया गया है पुलिस ने बताया किम्रतक रिजवान के गले में फंदा लटकाने से मोथ हुई पुलिस के आने से पहले परीजनों ने उसे उतार कर चार पाई पर रख दिया था जबकि उसकी पत्नी और पुत्री की संदिक्त हालत में मोथ हुई है उन्होंने बताया कटना इस्तर से जानकरी ली गई है किम्रतक की एक अन्य धाई साल की पुत्री संद्ना अची दवस्था में थी जिसे परीजनों ने अस्पिताल में भर्ती करवाया जहां उसका इलाज चल रहा है पुलिस ने तीनों शवों को कबजे में लेकर पोस्ट मार्डम के लिए भेज दिया है एक ही परिवार के तीन सदस्यों के एक साथ सूसाइड करने से पती पतनी और एक बेटी की मोथ हो जाने से समुच एक्षेत्र में संसनी फैल गई है वही चारों और चीख फुकार मची हुई है बताया जरा है कि रिजवान किसी कंपनी में ड्राइवर का काम करता था काफी दीनों से अपने बेटे की बिमारी के कारण काम पर नहीं जा रहा था कई अस्पतालों से वहा बेटे का इलाज करवा रहा था परीजनों ने बताया आठ तारिक को ही वह अपना पुत्र का अलवर से दवाई लेकर गाम लोटा था आर्थिक तंगी के चलते अक्सर पती पत्नी में मनमुटाव होते रहते थे वहां नशे का भी आदी हो गया था फिलहाल पुलिस मामले की जाज कर रही है जानकारी के अनुसा मृत्यक रिजवान की शादी अपने बड़े भाई के साथ हरियाना के अडवर गाउं से हुई थी मृत्यक के पांच पुत्री और एक बेटा था बड़ी पुत्री करीब साथ साल और सबसे छोटी पुत्री दो वर्ष की थी पुत्र चार साल का है बताया जा रहा है कि सुब मृत्यक के बड़े भाई की पत्नी पशिवों को चारा खिलाने के लिए गई तो उसकी नजर अचानक टीन सेट की ओर गई जब उसने जिजवान का शवलटका हुआ दिखाई दिया जिस पर शोर मचाया और परिजन इखटे हो गई और घटना की जानकारी पुलिस को दी खेर उथल जीले के तीजारा डीएसपी मुनेश कुमार ने बताया पुलिस की सूचना मिली के मालियार जट गाउं की चाहत हाजी की धानी में एक परिवार के पती-पत्मी और एक पुत्री की मोध हो गई है सूचना पर डीएसपी मुनेश कुमार थानाधिकारी कमलेश कुमार घटना इस्तल पर पहुचे वहाँ पर उन लोगों ने देखा कि एक टीन सेट कमरे में रिजवान तीस वर्ष पुत्र अबदुल गनी फासी के फंदे मृतक शरीर पे चार पाई पर पड़ा था उसके पास ही दूसरे कमरे में मृतक रिजवान की पत्नी सुनती 28 वर्ष और बेटी समरीन चार पाई पर मिली मृतकों की पहचान पति रिजवान पत्नी सुनती और बेटी समरीन के तोर पर हुई है वहीं एक पुत्री सन्ना दो वर्ष का अलवर के अस्पताद इलाज चल रहा है बताया जा रहा है कि सभी ने सुसाइड किया है जानकारी के मुताबिक परिवार ने सामुहिक सुसाइड का कारण बेटे की बिमारी और आर्थिक तंगी बताया जा रहा है DSP मुनेश कुमार ने बताया कि एक ही परिवार के तीन लोगों ने सुसाइड किया है इस पूरे मामले की जाच की जा रही है मृतिक के पिता ने रिपोर्ट दर्श कराई है उसके आधार पर मेडिकल बोर्ड से पोस्ट मार्टम करा कर जाच की जा रही है मेडिकल टीम की प्रथम द्रिश्टी में आया है किरिजवान मौत गले में फंदा लगने से हुई है उसके पतनी और बच्ची की मौत जहरीला पदार्थ खाने से हुई है झाल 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 झाल